हेलो फ्रेंड आज मैं आपको कार चलाना सिखाऊंगी कार चलाना बहुत ही आसान है और सिंपल तरीके से स्टेप बाई स्टेप में कार चलाना सिखाऊंगी आपको तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड तो देखे ये की है की को देखिए यहां पर एसे घुमा गुषा करके ऐसे एक बाद कidänождब कि जिए तो यहां पर आपको सब sign दिखाने लगएगा कि यहां पर sign दिखाते हैं गेत ओपन रहता है तो वह दिखाएगा पैटरोल का sign यहां पर दिखाता यह स्पीडो मीटर है कितने स्पीड से गाड़ी चल रहा है वह यहां पर आपको बताता है यह देखिए स्टेरिंग है इसे स्टेरिंग कहते हैं और यहां कहीं भी आप प्रेस करोगे तो हॉर्न रजेगा यह देखिए राइट लेफ्ट इंडिकेटर है और यह वाइपर्स है जब यह बारिस में चलना होता है तो यह देखिए एक बार उपर करोगे तो थोड़ा स्लो स्लो होगा उसकी बाद और उपर करोगे तो फास्ट फास्ट होगा और उपर करोगे तो और ज्यादा फास्ट होगा फिर यह स्टॉप हो जाएगा यह देखें यह सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कार का A, B and C Axelator, Brake and Clutch A for Axelator, B for Brake and C for Clutch आपको यह ध्यान देना है कि जब भी आप कारी ट्राइब करते हो तो हमेशा आपका राइट लेग जो रता है Axelator और Brake पे रहेगा यह राइट लेग को ही आपको Axelator और Brake पे लेके जाना है और लेफ्ट लेग हमेशा Clutch पे रहेगा लेफ्ट लेग को कभी भी Brake और Axelator पे लेके नहीं जाना है लेफ्ट लेग हमेशा क्लच पे रहेगा और राइट लेग एक्सलेटर और ब्रेक पे रहेगा ठीक है यह देखिए लाइट है जब भी आपको नाइट में चलना होता है तो यह लाइट यहाँ से ओन अफ होता है फ्रेंड्स यह देखिए गेर है यहाँ देखिए फर्ष्ट नमबर गेर सेकेंड नमबर थर्ड नमबर फोर्ट नमबर और फिफ्थ और यह रिवर्स है यह रिवर्स का साइन है पीछे जब भी आपको गेर चेंज करना रहता है तो क्लच पूरी तरह से दबा लेंगे देखिए क्लच मैंने पूरी तरह से दबा लिया है उसके बाद ही आप गेर चेंज करना है कोई भी गेर लगाना हो तो क्लच पूरी तरह से दबा के उसके बाद गेर चेंज करते हैं friends जैसे देखिए हमको first number gear लगाना है तो ऐसे clutch पूरी तरह से दबा लिए clutch देखिए यह पूरी तरह से यहाँ जब यह body में touch होगा तो यह clutch पूरा प्रेस हो गया clutch को पूरा आपको प्रेस कर लेना है उसके बाद first number gear कैसे लगता है left ले जाके आगे की और करेंगे तो यह first number gear लग गया और left ले जाके ऐसे पीछे की और करेंगे तो यह second number gear लग गया फिर यहाँ बीच में जो होता है यह neutral होता है जब भी ऐसे ऐसे आप ऐसे करके देखोगे left right तो left right अगर जो जासे पूरा move हो रहा तो आप समझ जाओ कि यह neutral में है first number second number समझ गया है देखे clutch में पुरी तरह से दबा के हूँ फिर मुझे अगर third number लगाना है तो neutral से सीधा ले जाएंगे ऐसे तो यह third number लग गया फिर यह देखे neutral आ गया neutral से जब पीछे जाएंगे तो यह fourth number लग गया सब मैं clutch दबा के लगा रही हूँ फिर यह neutral आ गया फिर right ले जाके आगे के और करेंगे तो यह fifth number लग गया फिर यह neutral हो गया फिर right ले जाके पीछे के और करेंगे तो यह reverse लग गया जब भी आपको gear change करना हो तो clutch पूरी तरह से दबा के ही आपको gear change करना है friends अब यह देखिए इसे handbrake करते हैं यह handbrake उपर है जब इसे down करना हो तो ऐसे press करेंगे हाँ पर इसको नीचे करेंगे तो यह handbrake down हो गया जब handbrake उपर उठाना है तो बस सीधा खीच देंगे तो यह उपर उठ जाएगा handbrake इसलिए लगाया जाता है ताकि गाड़ी हमारा move ना हो आगे पीछे यह एक तरह से brake का काम करता है एक बार और मैं बता देती हूँ handbrake को down कैसे करना है देखे यह आगे वाला बटन है ना इसको ऐसे press करना है और नीचे क्योर कर देंगे तो handbrake गिरा दिये और इसको देखे उठाना है handbrake तो बस सीधा आपको खीच देना है बहुत लोग को handbrake लगाना नहीं आता है वो इस बटन को press नहीं कर पाते है वस आपको क्या करना है जोड से आपको press करना है और ऐसे नीचे कर देना handbrake गिर जाएगा फ्रेंट्स जब भी आप right left जाते हो तो आपको इस mirror में और उस side वाले mirror में आपको ध्यान देना जरूरी है कि right left से गाड़ी तो नहीं आ रहा है पीछे आपको देखना जरूरी है जब भी आप right turn और left turn मोडते हो गाड़ी को तो और इस mirror में देखना जरूरी है कि पीछे से कोई गाड़ी तो नहीं आ रहा है ये भी पीछे वाले व्यू दिखाता है इस मीरड में इन सब बातों का आपको ध्यान देना बहुत जरूरी है फ्रेंड्स आपको फिर से एक पर मैं बता देती हूँ ये एक्सिलेटर है ये ब्रेक है और ये क्लच है एक्सिलेटर जब गाड़ी आपको बढ़ाना होता है तो एक्सिलेटर ऐसे स्लो प्रेस करेंगे तो गाड़ी आगे बढ़ेगा ये ब्रेक है जब भी आपको कहीं गाड़ी रोकना है तो क्लच दबा के आप ब्रेक प्रेस करोगे तो गाड़ी आपका रुख जाएगा और ये clutch है जब भी gear change करते हैं तो clutch पूरी तरह से दबा लेते हैं उसके बाद ही gear change करते हैं तो आईए अब मैं आपको गारी drive करके दिखाती हूँ कैसे गारी start करते हैं और कैसे आगे बढ़ाते हैं first number gear पे और फिर second number gear कैसे करते हैं friends तो देखिए engine start कर लिये हैं अब क्या करना है आपको clutch ऐसे दबा लेना है clutch और brake दबा लिया है उसके बाद क्या करना है hand brake को down करना है उसके बाद first number gear लगाना है left ले जाके आगे करेंगे तो first number gear लगेगा अब देखिए मैं कैसे brake द्यिरे-दरे मैं चोड़ी हूँ उसके बाद clutch धीरे-दरे चोड़ना है brake पूरी तरह से छोड़ लिया हूँ मैं देखिए brake से paire मेरा हट गया है और क्लच दिरे दिरे छोड़ना है तो देखे गाड़ी मूव हो रहा है आगे क्लच पूरी तरह से नहीं छोड़ना है बस दिरे दिरे आपको छोड़ना है क्लच लिए रहना है देखे गाड़ी मूव होगा जब गाड़ी move होता है तो उसके बाद क्या करना है आपको थोड़ा speed में आगया accelerator हलका सा दवाना है उसके बाद clutch दवाना है पूरी तरह से फिर second number gear लगा लेंगे उसके बाद accelerator दवाएंगे clutch से पेर हटा लेंगे फिर देखें आगे slow करना है मुझे क्योंकि turning है तो clutch मैं दवा ली हूँ clutch दवा करके उसके बाद हलका हलका brake लगाएंगे गाड़ी slow हो जाएगा और इस तरह clutch दवाके यह से चलाएंगे हलका सा clutch दवाते रहने है हलका छोड़ेंगे तो गाड़ी move होगा यह देखें दो नमबर पर चल रहा है हमारे गाड़ी फ्रेंट्स एक बर और मैं आपको दिखाती हूँ देखें clutch brake आपको दवा के रखना है clutch brake मैं पूरी तरह से दवाई हुई हूँ उसके बाद first number लगाएंगे first number gear में लगा ली उसके बाद देखें brake में छोड़ दी हूँ brake पूरी तरह से छोड़ देना है clutch को धीरे धीरे छोड़ेंगे तो गाड़ी move हो रहा है गाड़ी देखें हमारा move हो रहा है अब थोड़ा फिर धीरे-धीरे clutch पूरी तरह से छोड़ देएंगे देखें clutch छोड़ दिये उसके बाद क्या करेंगे अब इस पीड आगे है थोड़ा दारी तो दो नमबर लगा लेंगे इसे देखिए दो नमबर पर मेरा गारी चल रहा है अब जब रोकना हो आपको तो क्या करना है क्लेच ब्रेक दबा लेना है और गेर को नीट्रल कर लेना है तो इस तरब मारा गारी रुक गया फिर आपको इंजिन आफ कर दीजे तो गारी बंद हो जाएगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें और बहुत सारे वीडियो कार से डिलेटेब में डाली हूँ लर्ण ड्राइविंग तो आप जाकर के मेरे चैनल पर आप देख सकते हो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें और सेयर करें मेरे चैनल को थैंक यू बाई